जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कई बार क्या होता है कि आपको लेने के देने पड़ जाते हैं, सिंपल सी बात है। मतलब आप करने कुछ जाते हो, हो कुछ जाता है और लोग मतलब कुछ और ही निकाल लेते हैं। ऐसा अक्सर अमूमन लोगों के साथ अपनी रिश्तेदारी में होता है कि उनका मतलब कुछ और होता है, मतलब कुछ और निकाल लिया जाता है और फिर उसके बाद जो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वो कई बार संबंधों में दरार भी डाल देते हैं। अमूमन ऐसा हम लोग अक्सर शादियों में देखने को मिलता है, जिसमें कि ताऊ, चाचा, फूफा लोग अक्सर मुंह फुला लेते हैं और शादी को कलंक लगने से बचा लेते हैं। भाई काला टीका लग जाता है, जिससे कि नज़र उतर जाती है। और ऐसा ही कुछ हुआ है इस समय irfan pathan के साथ। irfan pathan Pakistan की हार के ऊपर उनको सांत्वना देने पहुंचे थे, लेकिन पाकिस्तानियों ने उनकी इस बात को कुछ अलग ही एंगल से ले लिया और उसके बाद जो उनको लताड़ना शुरू किया, मतलब मुझे नहीं लगता कि irfan pathan ने भी कभी सोचा होगा कि उनको इस तरह से लोग लताड़ सकते हैं। दरअसल उस जीत के बाद, जब ऑस्ट्रेलिया जीती थी, उसके बाद irfan pathan ने ट्वीट किया था कि well tried Pak cricket, you were really good until today but Australia were better, well done Aussies. मतलब Pakistan क्रिकेट ने बहुत अच्छा खेला, आप आज तक बहुत अच्छा खेल रहे थे, लेकिन आज ऑस्ट्रेलिया आपसे बेहतर था, तो ऑशीज बधाई। ये कहते हुए उन्होंने Pakistan क्रिकेट को टैग भी किया था और Pakistan क्रिकेट को यहाँ पर उन्होंने बधाई दी थी, किसी प्रकार का कोई ताना नहीं मारा था। लेकिन जब पब्लिक भरी बैठी होती है, पब्लिक को <laughs> मतलब हर चीज़ अपनी अगेंस्ट में ही लग रही होती है, तो वो आपकी बात से ज़्यादा इत्तेफाक नहीं रखते और वो अपना ही मतलब निकाल लेते हैं। और कुछ ऐसा ही हुआ Pakistan की पब्लिक के साथ भी कि उन्होंने irfan pathan के इस ट्वीट के ऊपर कुछ अपना ही मतलब निकाल लिया। जैसे कि इसके ऊपर मुजम्मिल लिखते हैं, ओ right, you never want leave any opportunity of bringing Pakistan down. Aussies were better, we were better the whole time and what is well tried, it wasn't a one sided game. इनका कहना है कि अच्छा भैया, आप एक भी अपॉर्चुनिटी नहीं छोड़ते हो Pakistan को नीचा दिखाने की। ऑस्ट्रेलिया अच्छा खेले और हम लोग, मतलब हम पूरे मैच में अच्छा खेले थे, बस आखिरी में कोई दिक्कत हो गई। ये भाई साहब ने शेर कहा है। अली शेर लिखते हैं, until today come on man, the fought like warriors unlike the Indian team who were the jokers of this event. यहाँ पर ये भारतीय टीम का जरा माहौल उड़ाते हुए दिख रहे हैं। मनोजित साहा लिखते हैं, sorry to correct you, it's Pakistan fate played well and they bowled first again India and New Zealand today, just their fate betrays them. ये बात भी ठीक है, मतलब पब्लिक ने जिस तरीके से इनको लताड़ा है ना, वो दिखता है। रमीज राजा ने भी भैया Pakistan की हार के बाद लिखा था कि you have united the land truly and you have refreshed its mood and with promise, we thank you and we are proud of you the way you fought, well done boys. तो इस तरीके से कुछ प्रतिक्रियाएं थी जो कि निकल कर सामने आई थी और irfan pathan को मुझे नहीं लगता कि इन प्रतिक्रियाओं को देखकर ज़्यादा अच्छा लगा होगा। आपका कहना है इस मामले में कि भाई irfan pathan ने कोई ट्वीट जो किया था वो गलत किया था या सही किया था, मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।